नमस्कार, स्वागत है आपका R9 TV पर। आज भी एक मुद्दा लेंगे और मुद्दा जो इन दिनों पूरे देश में गर्म है वो है सीए।
बी।
मैं हूं आपके साथ कुलदीप सिंह पठानिया और मेरे साथ है मेरी सहयोगी
श्वेता भट्टाचार्य। नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूं। चार बजे हम एक मुद्दा लेकर आते हैं जिसका पक्ष और विपक्ष दोनों हम रखते हैं। जिस तरीके से सीएबी जो अब कानून बन चुका है उसे लेकर पूरे देश में विरोध प्रदर्शन देखने पहले तो नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिल रहा था, लेकिन धीरे धीरे ये आग जो है वो बढ़ती गई। और कल जो हम सबने देखा कि जिस तरह से जामिया के स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे, उसके बाद दिल्ली पुलिस और जामिया के स्टूडेंट के बीच जो कुछ हुआ, जिस तरह से बसें जलाई गई और जिस तरह की
हाँ, और और कई कई जगह अब देखा जा रहा है कि सीए को लेकर अब कई कई जगह तो अब प्रोटेस्ट जो है वो खत्म होते जा रहे हैं, लेकिन दूसरी जगह दूसरी पॉकेट्स में ये शुरू होते जा रहे हैं।
आज तो सवाल उठता है कुलदीप, क्योंकि दोनों पक्ष जो है, स्टूडेंट देख लीजिए अपनी बात कह रहे हैं और कहीं ना कहीं पूरी तरह से गलत नहीं है, लेकिन दिल्ली पुलिस ने जिस तरह से अपना वक्तव्य रखा है और दिल्ली पुलिस के तीस जवान घायल हुए हैं, एक आईसीयू में एडमिट है, तो वो अपना पक्ष रख रहे हैं कि अगर आप उग्र होंगे, आप इस तरह से पत्थरबाजी करेंगे तो हमारे पास क्या रास्ता बचता है। लेकिन समझना होगा कि क्या लोकतंत्र में तो यह आजादी है कुलदीप कि हम विरोध कर सकते हैं, सीएबी का विरोध होना चाहिए। अगर लगता है एक पक्ष को कि ये कानून नहीं आना चाहिए और सरकार को इसमें वापस लेना चाहिए इस कानून को, लेकिन क्या उग्र प्रदर्शन करना, विरोध इतना ज्यादा करना जिसमें आपके पढ़ाई का भी नुकसान हो रहा है, क्या ये जायज है? ये सवाल तो उठे, उठेगा।
नहीं, बिल्कुल दोनों तरीके से जायज नहीं है। अगर आप पुलिस की बात करें या फिर छात्रों की भी बात करें तो मेरा ये समझना है जिस तरीके से छात्र उग्र हो गए, उनको समझना चाहिए था वो स्टूडेंट है, उनके पास एक डेमोक्रेटिक राइट है, वो लोकतंत्र में अपना प्रदर्शन कर सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं और कॉलेज के टाइम से उन्हें ये आज़ादी दी जाती है ताकि हमारा लोकतंत्र का सिस्टम उन्हें समझ भी आए कि अपनी मांगों को कैसे रखा जाता है। लेकिन आजकल ये देखा जाता है कि अपने प्रदर्शनों को लेकर लोग उतारू हैं, खासतौर पर छात्र, लेकिन किस तरीके से वो होने चाहिए, उसका मैकेनिज्म क्या होता है, क्या सिस्टम होता है, उसको फॉलो कोई नहीं करना चाहता। और यही दरअसल कल कॉन्फ्लिक्ट का कारण भी बना। कल पुलिस ने, क्योंकि छात्र छात्र जो थे वो संसद तक पहुंचना चाहते थे, दिन भी ठीक था, लेकिन बड़ी बात यह है कि छुट्टी कर दी थी।
जी। जी,
JamiaMilliaIslamia University ने विंटर सेशन में उनकी छुट्टी कर दी थी कि छुट्टियां पड़ चुकी हैं उनकी, फिर भी वो कॉलेज में मौजूद थे। अच्छी बात है, अपनी बात को उन्होंने रखना है।
लेकिन कई Students का तो ये कहना है कि हमारे आ, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अलाउ कर रहा है, वो साथ में है, इसीलिए पुलिस को तो अलाउ नहीं था कैंपस में आना।
हाँ, हम्म हम्म
पुलिस कैंपस तक गई है। ऐसे ऐसे वीडियो सामने आए हैं कुलदीप जो दिल्ली पुलिस की छवि को खराब करती है कि आप लाइब्रेरी तक पहुंच जाते हैं, वहां मौजूद छात्रों को आप मारते हैं। हालांकि सभी मीडिया हाउसेस जब ये वीडियोस दिखा रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि इसकी सत्यता क्या है, क्योंकि कई बार ऐसी चीजें होती हैं जो हम आंख से भी देख रहे हैं वो सही नहीं होता। कुछ तस्वीरें तो मैंने भी देखी कि दिल्ली पुलिस खुद बस में आग लगा रही है, ऐसी चीजें मनीष सिसोदिया ने भी ट्वीट की थी। लेकिन उसी का एक दूसरा पक्ष भी आया, ट्विटर पे ही हमने देखा कि दिल्ली पुलिस पानी डालने की कोशिश कर रही थी बुझाने की। अब आपने हाथ में पानी ले रखा है, पेट्रोल ले रखा है, किसी को नहीं पता। कोई तस्वीर के दो पहलू हो सकते हैं, लेकिन इस तरह की जब खबरें हैं जो फैलती हैं तो वहां कहीं ना कहीं संयम दोनों पक्षों को रखने की जरूरत हो जाती।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। और मैं ये मानूंगा कि पुलिस ने बहुत बड़ी गलती की कि यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर वो दाखिल हो गए, क्योंकि अगर पुलिस यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर दाखिल नहीं होती छात्रों को खदेड़ कर, तो वो पहले ही पहुंचा चुकी थी वहां यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंदर। अगर वो पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ कर देती और उसके बाद कोऑर्डिनेशन बनाती अंदर यूनिवर्सिटी के प्रशासन से, और प्रशासन को यह कहती कि ऐसे ऐसे लोग अंदर घुसे हैं जो बाहर ऐसा कुछ करके आए हैं, आप चिन्हित कीजिए, या उनको वो पुलिस जो कुछ आइडेंटिफाई कर सकती थी उनका वो परिचय देती, या अपनी तरफ से प्रशासन आइडेंटिफाई करता और छात्रों को पुलिस के हवाले करता। ये तो एक कायदा रहता। लेकिन पुलिस जिस भी तरीके से गेट के अंदर घुस गई, अंदर जो प्रोटेस्ट नहीं भी कर रहे थे छात्र, जो अंदर हॉस्टल्स में थे या फिर जो अंदर लाइब्रेरी में थे, वो तस्वीरें आपने भी देखी, वो बिल्कुल सरासर गलत है। और यही वजह है कि अब इंक्वायरी की मांग की जा रही है छात्रों द्वारा कि एक इंक्वायरी होनी चाहिए।
ये इंक्वायरी की मांग एक्चुअली एक्चुअली कुलदीप समझ में इसलिए नहीं आता है क्योंकि देखिए जब कोई घटना घट रही होती है, अब देखिए एक छोटा सा था विरोध प्रदर्शन है और सीएबी कानून आया है और हमने सिर्फ ये ये तो दिल्ली की बात अभी देख रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी हमने विरोध प्रदर्शन देखा।
सुप्रीम कोर्ट में याचिका भी दाखिल की है उन्होंने। हम्म हम्म हम्म
विरोध को रोकने के लिए एक अलग तरह की तैयारी होती है और जब आप स्टूडेंट से डील कर रहे हैं तो ये कोई आतंकवादी नहीं है, ये कोई अपराधी प्रवृत्ति के लोग नहीं है कि आप इनके खिलाफ लाठी चार्ज कर देंगे, आप इन्हें पकड़ पकड़ के पीटेंगे।
बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल, हाँ। हाँ, और और इस कार्यक्रम के जरिए इस कार्यक्रम के जरिए श्वेता, दर्शकों को हम ये बता दें, हालांकि दर्शक समझदार हैं, मुझे पता है कि बिल में क्या कुछ मेंशन है, उसको उनको इस बात की जानकारी भी होगी, लेकिन बहुत से जहां पर भ्रम की स्थिति भी है वो बच्चों में भी हो सकती है।
छात्रों का कहना है कि पहले दिल्ली पुलिस ने ये सारा काम किया।
तो इसका बिल का विरोध, इसमें कुछ आपत्तिजनक लगता है, आप विरोध कीजिए, शांतिपूर्ण तरीके से विरोध कीजिए, लेकिन बिल में क्या है अभी तक किसी चीज, मतलब बहुत से लोगों को हो सकता है भ्रम की स्थिति में भी है, उन्हें लगता है कि हमारी नागरिकता ना चली जाए, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। मैं आ, कुलदीप आ, एक जामिया के स्टूडेंट से मैंने बात की थी आ, अभी।
नहीं नहीं, मैं पहले दर्शकों को ये बात पूरी कर दूं कि ये जो बिल बना है ये अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से जो शरणार्थी यहां पर आए थे या घुसपैठिए भी कह लीजिए जो आए थे, उनमें से ज्यादातर, क्योंकि माना जा रहा है कि धार्मिक आधार पर ये देश बने हैं और धार्मिक आधार पर यहां अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव हुआ और उन्हें जबरन वहां से अपनी मातृभूमि को छोड़कर निकलना पड़ा, तो उनका एकमात्र सहारा जो है हिंदू, जैन, बौद्ध, पारसी या सिख जो है, उनका ये माना जाता है कि भारत है, इसलिए उनको संरक्षण देने की बात कही है, नागरिकता देने की बात कही है। और जो मुसलमान है, क्योंकि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान एक किस्म से इस्लामिक राज्य हैं, धार्मिक आधार पर उनको यहां पर शोषण का जो सहन है वो नहीं करना पड़ता है, इसलिए ये कानून उस तरीके से उस तरीके से पहले समझ जाएं, ये किसी भी देश में रहने वाले नागरिक के लिए हरगिज नहीं है। जी श्वेता।
लेकिन लेकिन इसमें भ्रम यही है कुलदीप, क्योंकि देखिए अभी क्या होता है कि आप आ, बिल जो है वो संसद में था और जब सिग्नेचर वगैरह हो चुका तो बिल की हर एक चीज लोगों तक नहीं पहुंची है।
हम्म
ये ये बताया जा रहा है, मैंने जामिया के एक स्टूडेंट से बात किया था और मैंने बोला कि विरोध क्यों कर रहे हैं सीएबी का, तो उस स्टूडेंट का ये कहना था कि मैम देखिए ना, ये बिल आ जाने के बाद हम भारत के नागरिक नहीं रहेंगे।
हम्म
मैंने बोला आपको ये किसने कह दिया कि आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे? तो उसने अपना नाम जिक्र किया कि मैं इस, ये नाम का हूं और मुस्लिमों को फिर अलाउ नहीं होगा तो मैं फिर कहां जाऊंगा। अब देखिए एक छोटा मतलब स्टूडेंट लाइफ में अगर किसी के दिमाग में ये डाल दिया जाए कि आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे, बल्कि बार बार ये अमित शाह कह रहे हैं कि ये नागरिकता देने वाला बिल है, छीनने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी लोगों में भ्रम फैलाया जा रहा है।
बिल्कुल।
मतलब एक मैसेज अगर रोटेट हो जाता है, आजकल सोशल मीडिया इतना क्रूशियल हो गया है कुलदीप, और यहीं से आंदोलन उठते भी हैं और इस तरह की अफवाहें जब फैलती हैं तो लोग उन अफवाहों पर, देखिए दिल्ली पुलिस बार बार कह रही है कि अफवाहों पर ध्यान ना दे, लेकिन कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस की एक बड़ी भूमिका थी कि इसे कंट्रोल दूसरे तरीके से किया जा सकता था। आप अगर अपना संयम खोएंगे, छात्र तो छात्र हैं, वो उस एज में है, कह सकते हैं कि वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं।
और दूसरा, यहाँ आज आपने देखा कि जो VC हैं नजमा, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपनी सफाई में बहुत कुछ कहा उन्होंने। लेकिन ये मैं मान, आ, समझना चाहूंगा और आ, उनसे गुजारिश भी ये करना चाहूंगा, जब आपको पता है कि एक तो विंटर सेशन है, आपने छुट्टियां डिक्लेयर कर दी हैं, फिर भी छात्र आपके हैं, कोई बात नहीं, आपके ही वो छात्र हैं, हॉस्टल में भी रहते हैं, पढ़ाई के लिए भी रहते हैं, लेकिन आपको पता है कि आप आपके छात्र अगर निकलेंगे वहां से और उसके बाद आसपास के इलाके का मॉब भी आ सकता है, वहां पर भीड़ बहुत ज्यादा इकट्ठी हो सकती है, शरारती तत्व भी वहां पर पहुंच सकते हैं, तो आपको अपने छात्रों को समझाकर भेजना चाहिए था, एक किसी संख्या में भेजना चाहिए था।
जी, और यही हुआ है, यही हुआ है कुलदीप,
आप कहां बैठकर चिन्हित करते जगह को।
क्योंकि देखिए ये कॉलेज प्रशासन की जिम्मेदारी हो जाती है कि अगर छात्र हैं भी तो उसकी जिम्मेदारी, सुरक्षा की जिम्मेदारी किसके ऊपर? सबसे पहले तो कॉलेज प्रशासन के ऊपर। अब देखिए छात्र जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, प्रोटेस्ट के कई तरीके होते हैं, लेकिन अभी जामिया में एग्जाम्स चलने थे, उस एग्जाम्स को कैंसिल किया गया, तो पढ़ाई का नुकसान, पढ़ाई का नुकसान करके आप कौन सा आंदोलन करना चाह रहे हैं जो सबसे ज्यादा आपके लिए जरूरी है, और वो भी एक भ्रम फैलाने की वजह से कि आप कल भारत के नागरिक नहीं होंगे, इसीलिए आपको आंदोलन करने के। और देखिए ये किस किस जगह पे हो रहा है, लखनऊ में हुआ, वो भी उसी तरह का कॉलेज है, अलीगढ़।
चलिए श्वेता, एक रिपोर्ट है वो पहले दर्शकों को दिखा देते हैं, उसके बाद फिर से चर्चा करते हैं।
चलिए।
नागरिकता संशोधन कानून को लेकर देश के अलग अलग हिस्सों में विरोध प्रदर्शन जारी है। पूर्वोत्तर से लेकर उत्तर भारत के कई शहरों में आंदोलन बढ़ता जा रहा है। राजधानी दिल्ली से लेकर पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, केरल, हैदराबाद समेत आंदोलन तेज हो रहे हैं। दिल्ली में जामिया हिंसा के बाद देश के कई शहरों में छात्रों ने प्रदर्शन किया। रविवार को जामिया यूनिवर्सिटी के पास इलाके में प्रदर्शन के दौरान कई बसों को आग के हवाले कर दिया गया और तोड़फोड़ भी की गई, जिसका आरोप जामिया के छात्रों पर लगा।
दो बसों में आग लगा दी लखनऊ में प्लस आश्रम चौक।
जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज कर दिया और भीड़ को तितर-बितर करने के लिए आँसू गैस के गोले भी छोड़े गए। इसके बाद छात्रों और पुलिस के बीच आरोप प्रत्यारोप हुआ। सोमवार की सुबह से ही जामिया में प्रदर्शन शुरू हो गया। कई छात्रों ने ठंड में अपनी शर्ट्स उतारकर विरोध किया। छात्रों ने पुलिस पर बर्बरता का आरोप भी लगाया।
गुंडा है, गुंडा है, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
कल जो पॉलिटिकल बूचरी हुई है कल शाम से, जो पूरा अनकॉन्स्टिट्यूशनल अनसिविलाइज्ड वे में पुलिस ने, पुलिस कम मतलब आप समझ लो कि वो दरिंदे बने हुए थे। आप अगर जानोगे हालात कैसे थे, बच्चे कल नहीं थे प्रोटेस्ट में, एक्चुअली ओखला के लोग थे, लेकिन कैंपस के अंदर गैस के गोले फेंके गए, अंधेरा होने का वक्त का इंतजार किया गया, जैसे ही थोड़ी अंधेरा हुआ है पुलिस ने अंधेरा आना शुरू कर दिया। बच्चे अभी खाली कर रहे हैं हॉस्टल, जा रहे घर, क्योंकि आज से कॉलेज बंद होने वाला था। आज से लेके अचानक से हमारा कॉलेज बंद कर दिया गया है। अभी हमारे रात में हम लोग भी रहे, कैंपस में रहे, हॉस्टल में छुप के रहे। मेरा घर बाहर है लेकिन मुझे रहना पड़ा हॉस्टल में। काफी लोग मेरे साथ रहे क्योंकि मार रहे थे वो, वो इस तरह से मार रहे थे कि बस उन्हें मारना था हमें। वो बच्चों को, लड़कियों को मार रहे थे और मोबाइल छीन ले रहे थे।
जहाँ छात्र पुलिस पर आरोप लगा रहे हैं, वहीं पुलिस अपना बचाव कर रही है। पुलिस का कहना है कि छात्र पथराव कर रहे थे और सिचुएशन को काबू करने में काफी वक्त लगा।
देखिए, छात्रों का कहना है कि जो भी किया सरकारी प्रॉपर्टी को बस बसेस में आग दिल्ली पुलिस ने लगाया है और जो भी नुकसान हुआ वो दिल्ली पुलिस ने किया। हम तो भाई प्रोटेस्ट कर रहे थे और हमें मारा गया हमें, लेकिन क्या आग, अगर धुआँ उठ रहा है तो आग लगी है, ये तो कंफर्म है। अगर कुछ छात्रों ने या छात्रों के जो जो जिक्र आप कर रहे थे कि कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं असामाजिक तत्व जो छात्रों के बीच में घुस आए हो और उन्होंने ये हरकत को अंजाम अंजाम दिया हो, हम नहीं जानते हैं, हम नहीं जानते कि क्या पॉलिटिक्स किया गया, क्या पॉलिटिक्स हुई है अंदर, हमें नहीं पता।
जाहिर है ऐसा ही हुआ श्वेता, ऐसा ऐसा ही हुआ होगा, मैं ये मानता हूं। हम्म। क्योंकि हमने हमने श्वेता जेएनयू के प्रदर्शन भी देखे, वो तो संसद तक पहुंचे थे, हजारों की तादाद में वो छात्र पहुंचे थे, अपनी बातों को भी उन्होंने रखा था, सरकार ने उनकी बातों को सुना भी था, लेकिन ऐसा दृश्य हमें देखने को नहीं मिला।
लेकिन जो
ये तो मानना होगा कि वहां पर आ, कहीं ना कहीं JamiaMilia प्रशासन की अनदेखी रही है, गैर जिम्मेदाराना उनका बर्ताव रहा है, क्योंकि उनके अगर स्टूडेंट जा रहे थे तो पूरी तरह से उन्हें पता होना चाहिए था कि मार्च का रास्ता कहां से जाएगा, कौन उसे लीड करेगा, कौन उसे लीड नहीं करेगा।
ये ये यही
और ऐसे राजनीतिक तत्वों से या शरारती तत्वों से पहले ही गाइडलाइन दे देनी चाहिए थी कि अपने बच्चों को दूर रहना है, लेकिन ऐसा पहले नहीं हुआ। यह बहुत बड़ी खामी रही।
ये वजह वजह यही रही। अब ये दोनों आमने सामने आ गए।
हम्म। हम्म।
अब दिल्ली पुलिस का वर्जन सुन लीजिए कि भाई ये सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे थे, प्रदर्शन उग्र हो गया तो हमें बल का प्रयोग करना पड़ा। अब जाहिर सी बात है कि हमने देखा है कई बार शांति तरीके से जो आंदोलन हुए हैं उसमें तो पुलिस ने ऐसा कुछ नहीं किया। अन्ना का आंदोलन देख लीजिए कुलदीप कि इतना बड़ा आंदोलन था और हर एक इंसान उसमें ऐसा लग रहा था कि पूरा देश जाग चुका है, उसके बावजूद उस आंदोलन को आगे बढ़ाने की इजाजत दी गई थी। ऐसा कुछ नहीं था कि बल प्रयोग किया गया। लेकिन जब आप बिल्कुल बिल्कुल, और यहाँ तो यहाँ तो यहाँ तो चंद स्टूडेंट थे जो अपनी बात अगर कहना है तो ये उनका दायित्व ज्यादा हो जाता है, कॉलेज प्रशासन का दायित्व ये ज्यादा हो जाता है कि भाई हमारे बच्चे हैं, कल कुछ ऐसा ना हो कि कोई असामाजिक तत्व उसमें आ जाए और इसे पॉलिटिसाइज कर दिया जाए और हमारे बच्चों के ऊपर, क्योंकि क्या कॉलेज कॉलेज प्रशासन की जिम्मेदारी नहीं है, उन माँ बाप को जवाब देना होगा जिनके ये बच्चे हैं, जिनके साथ इस तरह से बर्बरता हुई है।
और उसमें भी लाखों की तादाद में लोग पहुंचे थे, ये तो महज चंद कुछ हजार Students थे। इसका इल्जाम आए, वो ठीक वैसा ही हो रहा है, ठीक वैसा ही हो रहा है।
दिल्ली पुलिस को भी यहाँ ये ध्यान रखना चाहिए कि है तो स्टूडेंट, है तो स्टूडेंट, आप उन पर इस तरह से गोलियां चलवाएंगे और आप कहेंगे कि आंसू गैस के, क्योंकि उग्र उग्र प्रदर्शन था, लेकिन हमने देखा आंसू गैस के अगर गोले छोड़े, क्यों क्यों जरूरत क्यों आन पड़ी?
दिल्ली पुलिस की तो वो बहुत बड़ी खामी रही है उनका। हाँ बिल्कुल। हम्म। नहीं, हालांकि पुलिस ने मना किया कि गोलियां नहीं चलवाई हैं, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, पानी की बौछारें छोड़ी गई हैं। हम्म।
आप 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 इसे टैकल अच्छे तरीके से कर सकते थे।
लेकिन सबसे बड़ी गलती और सबसे बड़ी खामी, पुलिस को किसी भी हाल में छात्रों के कैंपस में नहीं घुसना चाहिए था, पुलिस को कॉर्डन ऑफ कर देना चाहिए था वो इलाका।
आप कह रहे हो कि इन्हें भगा, आप कह रहे हो इन्हें भगाते हुए हम आ, अंदर घुस गए, बिल्कुल परमिशन नहीं है।
हाँ।
अरे छात्र हैं वो थोड़ा थोड़ी देर के लिए राह भटक सकते हैं, उन्हें नहीं पता कि उनके राइट्स क्या हैं और वो प्रोटेस्ट में उग्र कब हो गए। लेकिन आप तो दिन भर इस तरह की चीजों को पचास ऐसे अपराधियों से डील करती होगी दिल्ली पुलिस, तो क्या ये छात्र अपराधी थे जो आप इन्हें दौड़ा दौड़ा कर मार रहे हो, मोबाइल छीन ले रहे हो, मोबाइल फेंक दे रहे हो कि कवरेज ना हो पाए, और ये किस तरह का व्यवहार है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये अमानवीय है। आप छात्रों के साथ इस तरीके से व्यवहार नहीं कर सकते। और ऑब्वियस सी बात है, एक्शन का रिएक्शन देखने को मिलता है कुलदीप, और यहां भी मामला तूल इसलिए पकड़ता गया क्योंकि तस्वीरें ट्वीट होती रही, तस्वीरों की सच्चाई किसी ने जानने की कोशिश नहीं की, दोनों पक्ष गर्म हो गए।
और पुलिस, हाँ,
पुलिस का कहना है कि हमारे तीस पुलिस के जवान घायल हुए, वो ये भी एक सच्चाई है, एक जवान आईसीयू में भर्ती है, ये भी एक सच्चाई है।
ये भी एक सच्चाई है।
तो क्या दिल्ली पुलिस ने खुद अपने जवानों को पीट दिए?
और उसके अलावा लगातार जो फ्लोट किए जा रहे हैं मैसेज, जो फेक मैसेजेस हैं, फेक तस्वीरें हैं, उनके जरिए भड़काने की, एक बार फिर से आग लगाने की जो कोशिश की जा रही है, उससे आप बिल्कुल सचेत रहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जिस तरीके से संबित पात्रा कह रहे थे कि सीरीज ऑफ ट्वीट किए हैं, उन्होंने अमन की ही बात की है कि शांति बहाल रखे, चर्चा होना, लोकतंत्र में विरोध करना, ये एक स्वस्थ लोकतंत्र की परंपरा है, उसको निभाना जरूरी है। लेकिन संपत्ति को नुकसान पहुंचाकर आम जनजीवन को ठप कर कर अगर इस तरीके से करना है, ये सरासर गलत है। ये हम सभी को समझना होगा और यह भी समझना होगा कि इस मामले को लेकर सियासत कौन तेज कर रहा है और सियासतदान किसको अपना हथियार बनाना चाहते हैं। क्या बच्चे कल किसी सियासतदान का हथियार तो नहीं बने?
अब देखिए ये संबित पात्रा ने जिस तरीके से ममता बनर्जी का ज़िक्र किया, बिल्कुल।
मैं नहीं कहता, बच्चों की अपनी समझ है और अपनी समझ के अनुसार उन्होंने ये विरोध प्रदर्शन किया होगा, लेकिन बच्चों को यह समझना चाहिए कि स्थितियों को इतना ज्यादा बिगाड़ना वो आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है, किसी की भी सेहत के, सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है।
आप पढ़ाई को साइड में रख के, पढ़ाई के कॉस्ट पे कह लीजिए, क्या किसी आंदोलन को आगे बढ़ाएँगे?
हम्म।
और क्या आप उम्मीद करते हैं कि आपके पेरेंट्स, आपके आसपास के लोग उसे सपोर्ट करेंगे? देखिए, पहले तो बिल को समझने की जरूरत है और अगर उसके लिए कुछ विरोध भी है तो उसका तरीका अलग हो सकता है। लेकिन अब देखिए इस पे राजनीति कैसे कैसे होती है। एक कुछ नेता कुछ कहता है, मनीष सिसोदिया का आपने ट्वीट देखा कि दिल्ली पुलिस के लिए कैसे किस तरीके से, क्योंकि दिल्ली पुलिस किसके अंडर आती है, यही लड़ाई है, दिल्ली पुलिस को लेकर ही लड़ाई है। आ, आप आम आदमी पार्टी कहती है सरकार उनकी है तो भाई हमें तो दिल्ली पुलिस हमारे अंडर दे नहीं रखा है, वो तो भाई सरकार के अंडर है और फिर केंद्र सरकार जो चाहती है दिल्ली पुलिस वैसे ही करती है। इस तरह के वक्तव्य इस इस मोमेंट पे अगर आप देंगे तो फिर आप नेगेटिव छवि पुलिस की भी दे रहे हैं। आपको शांति की अपील करनी चाहिए कि पुलिस वालों से अपील है कि आप छात्रों के साथ उस तरह का ट्रीटमेंट कीजिए जो उनके साथ करना चाहिए। छात्रों से अपील है कि वो विरोध प्रदर्शन करें, लेकिन अपनी मर्यादा में रहते हुए। सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाना और ये कह देना कि ये विरोध प्रदर्शन था और ऐसा तो होता है, तो यहाँ समझना होगा कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी रोटियाँ सेक रही है।
और दूसरी बात श्वेता, हमें यह समझना, हमें, हमें यह भी समझना होगा और दर्शकों को भी यह समझना होगा कि ये बिल जो दोनों सदनों से पास हुआ है, अब ये कानून बन चुका है, राष्ट्रपति के सिग्नेचर हो चुके हैं, लेकिन कोर्ट में ये पहुँच चुका है, संवैधानिक है कि नहीं, असंवैधानिक है।
वेट करें,
हाँ, अगर कोर्ट कहता है असंवैधानिक है, आप अपना प्रोटेस्ट खुलकर रखिए। अभी कोर्ट में ये पहुँच चुका है, संवैधानिक होगा कि नहीं होगा, असंवैधानिक, हाँ,
एक तरीका है, आप आप पीआईएल दाखिल कीजिए, आप अपना उसमें आप कोर्ट में ये डाल सकते हैं, दलील दे सकते हैं कि इतने लोग इसके खिलाफ हैं।
या अगर असंवैधानिक होगा तो अपने आप में ये नल एंड वॉइड हो जाएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो फिर इसमें अपनी जान को रिस्क में लेना या पब्लिक संपत्ति का नुकसान पहुंचाना या बेवजह का पुलिस और छात्रों का कॉन्फ्लिक्ट हो जाना या रेलवे को इस तरीके से नुकसान पहुंचाना, ये किसी के भी हक में नहीं है। हमें यह समझना होगा, बिल्कुल प्रोटेस्ट करना हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है और हमें करना भी चाहिए। सरकार को फ्री हैंड हमें किसी हाल में नहीं देना चाहिए, लेकिन ये हमें याद रखना है क्योंकि उससे नुकसान हमारा, हमारी संस्थाओं का, हमारी सियासत का और हमारे देश का ही है।
लेकिन हमें क्रिमिनल नहीं बनना है, ये भी हमें ध्यान रखना है, हमें भी ध्यान रखना है। और देखिए ये सबसे बड़ी बात है कि राजनीति कौन कर रहा है, ये समझना होगा।
ये सभी को समझना होगा।
बिल्कुल कुलदीप, घड़ी तो इशारा कर रही है कि अब वक्त हो चला है, इसलिए हमें यहाँ वाइंड अप करना होगा। लेकिन सवाल यहाँ अपने आप से पूछिए कि जो छात्र इस आंदोलन में गए थे, प्रदर्शन में गए थे, क्या गलती उन छात्रों की तरफ से नहीं हुई है? क्या उनमें कोई असामाजिक तत्व तो नहीं थे जिन्होंने इस तरह की हरकत की और दिल्ली पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा? यहाँ पुलिस को भी सोचना होगा कि छात्रों के साथ इस तरह का ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए था, इस तरीके से लाठीचार्ज।
क्योंकि छात्र किसी और के नहीं है, हमारे छात्र है, हमारे घर परिवारों से वो छात्र।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और छात्र हैं, वो अपराधी नहीं है, तो आपको संयम बरतना चाहिए क्योंकि आपको अपराधियों के साथ डील करना आता है, तो छात्रों के साथ कैसे डील करना है ये आपको देखना है।
हम्म
कॉलेज प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है क्योंकि एक एक छात्र आपके कॉलेज का है, तो प्लीज कॉलेज प्रशासन आगे आए और अपने छात्रों से अपील करे, एक शांति का माहौल बना रहे, विरोध दर्ज कराइए, लेकिन पढ़ाई के कॉस्ट पर नहीं।
और संजीदा तरीके से पेश आता।
फिलहाल इस चर्चा को यहीं पर खत्म करते हैं।
चलिए तो इस खास पेशकश में
नमस्कार।
बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।